हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप करो आप सब अच्छे होंगे और आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग एक नया कोर्स लॉन्च कर रहे हैं ComputerNetworks का, ठीक है। इस computer networks के कोर्स में क्या-क्या होने वाला है उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये कोर्स किन-किन लोगों के लिए, ठीक है। अगर आप B.TECH के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए मस्ट है, ठीक है। अगर आप किसी भी नेटवर्किंग कंपनीज में प्लेसमेंट के लिए सोच रहे हैं तो ये आपके लिए मस्ट है, ठीक है। और अगर आप वेब डेवलपमेंट करते हैं, गेम डेवलपमेंट करते हैं, उसके लिए मस्ट है, क्योंकि नेटवर्किंग हर जगह आपकी यूज़ होती है, ठीक है। तो वहाँ पर अगर आप इसमें ओवरव्यू ले लेते हैं नेटवर्किंग में तो वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये कोर्स काफ़ी बड़ा होने वाला है, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, 24 से 25 घंटे का कोर्स होने वाला है। जबकि अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसमें 12 या 13 घंटे में पढ़ के आप computer network को समझ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत लिमिटेड टॉपिक हैं जो आपको पढ़ने हैं, उनको समझना है, उन पर प्रैक्टिस करनी है। उसके लिए हमने क्या कर रखा है, एक सेकंड चैनल बना रखा है CS Geeks 2.0, हमारा कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करवाते हैं। तो वहाँ पर मैंने ComputerNetworks करके एक कोर्स बना रखा है, जहाँ पर आप कंप्यूटर नेटवर्क को पढ़ सकते हैं जो गेट स्पेसिफिक है, ठीक है। अगर गेट में जितने टॉपिक पढ़े जाते, पूछे जाते हैं, उनके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना रखी है, क्वेश्चन करवा रखे हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर से आप देख सकते हैं अगर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका ये कोर्स अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ जाएगा, ठीक है, जो कि आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बेटर नहीं होगा। तो आप अगर आप प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं, B.TECH स्टूडेंट्स हैं, या फिर आप वेब डेवलपमेंट सीख रहे हैं, तो उसके साथ आप ComputerNetworks की भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जानकारी ले सकते हैं। अब इस कोर्स में क्या-क्या होने वाला है, ठीक है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने हर एक टॉपिक को मेंशन नहीं किया हुआ है, यहाँ पर टॉपिक के अंदर जो सब टॉपिक्स होंगे उनको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन सब टॉपिक मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया, मेन मेन जो टॉपिक्स थे उनको मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले बात कर लेंगे बेसिक ऑफ ComputerNetworks की। हम लोग बेसिक जान लेंगे सबसे पहले कि राउटर किसे कहते हैं, गेटवे किसे कहते हैं, क्लाइंट क्या होता है, सर्वर क्या होता है, होस्ट क्या होता है, ठीक है, पीयर टू पीयर कनेक्शन क्या होता है, पैकेट्स क्या होते हैं, ठीक है, इनके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, इनके बारे में हम लोग जान लेंगे, ठीक है, ये बेसिक्स हम लोग कवर कर लेंगे। फिर ComputerNetwork की जरूरत क्यों होती है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है, लेन क्या है, वैन क्या है, मैन क्या है, पैन क्या है, इनके बारे में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। फिर टोपोलॉजीज के बारे में डिस्कस कर लेंगे हम लोग, ठीक है। फिर हम लोग डिफरेंस जान लेंगे कि वेब में और इंटरनेट में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। इस तरह के जो सब टॉपिक्स होते हैं इनके ऊपर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे नेटवर्क मॉड्यूल्स की, ठीक है, जो नेटवर्क मॉड्यूल है OSI model, इसकी जो सेवन की सेवन लेयर है उनके हम लोग बात करेंगे। TCPI model, ठीक है, इसकी फोर की फोर लेयर पे हम लोग बात करेंगे। TCPI header क्या होता है उसके ऊपर बात करेंगे। OSI model में कौन कौन से आपके protocols यूज होते हैं, ठीक है, H T P P, H T P P S, ठीक है, आपका डी एन एस क्या होता है उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। काफ़ी डिटेल में हम लोग जाने वाले हैं। जरूरी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर OS model लिखा हुआ तो सात मॉडल हम बता दें कि सात मॉडल होते हैं बस खत्म, नहीं, उसके अंदर जो प्रोटोकॉल यूज होते हैं वो भी अ, किस तरीके से काम करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन हमारा पढ़ाने का थोड़ा तरीका अलग होगा, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि OSI model बनाया, पढ़ाया, फिर Physical Layer पढ़ाई, तो Physical Layer के अंदर फिर प्रोटोकॉल हो गए उनको पढ़ाया, नहीं।
ये पहले आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, स्पाइरल में चलेगा हमारा जो कोर्स है वो आपका स्पाइरल फॉर्म में चलेगा। सबसे पहले आपको बेसिक पढ़ाया जाएगा, फिर ठीक है, फिर उसी टॉपिक का इंटरमीडिएट लेवल पढ़ाया जाएगा, फिर उसी टॉपिक का थोड़ा हार्ड लेवल पढ़ाया जाएगा, ठीक है, मतलब एडवांस लेवल आपको पढ़ाया जाएगा। तो स्पाइरल की फॉर्म में चलेगा, ठीक है। तो आप ये मत सोचिएगा कि ये टॉपिक इसके अंदर तो पढ़ाया ही नहीं, ऐसा नहीं होगा। जैसे OSIModel के पहले इंट्रोडक्शन दिया जाएगा, फिर OSIModel के जो ट्रांसपोर्ट जो लेयर्स होती हैं उनके बारे में डिस्कस किया जाएगा, उनमें जो protocols होते हैं वो डिस्कस किया जाएगा, फिर OSIModel से कैसे डाटा ट्रांसफर होता है वो डिस्कस किया जाएगा। फिर हम लोग एडवांस जब लेवल पहुंच जाएंगे तो उनके जो एक एक प्रोटोकॉल होते हैं उन सबको हम लोग डिटेल में जानेंगे कि किस तरह से प्रोटोकॉल काम करता है, किस तरह के सिग्नल भेजता है, किस तरह के एक्नॉलेजमेंट लेता है, किस तरह से आपका पूरे नेटवर्क को मैनेज करता है। तो ये सब सीखने वाले हैं हम डिटेल में, ठीक है। फिर हम लोग बात करेंगे नेटवर्क हार्डवेयर की, वही router, switches, hub, modem, access किस तरह से काम करता है, क्या फ़र्क होता है इनमें, इनके हम लोग बात करेंगे। एनआईसी क्या होता है इसके ऊपर बात करेंगे। ऑप्टिकल फाइबर के ऊपर हम लोग बात करेंगे, फाइबर केबल कैसी होती है, कितने टाइप की होती है, कितने टाइप के इसमें कनेक्शंस होते हैं, ठीक है। ऑप्टिकल फाइबर कितने टाइप की होती हैं, ठीक है, कौन सी कितनी बैंडविड्थ प्रोवाइड करती है, कितनी इसकी स्पीड होती है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। कोएक्स केबल क्या होती है, ईथरनेट क्या होता है, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। ट्रांसमिशन मीडिया क्या होता है, वायर्ड और वायरलेस, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। ये प्रॉपर्टीज़ क्या होती है डिफरेंट डिफरेंट केबल के ऊपर बात करेंगे, जैसे वायरलेस वाईफाई और ब्लूटूथ किस तरह से वर्क करता है उसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। नेटवर्क प्रोटोकॉल, अब यहाँ पर नेटवर्क प्रोटोकॉल का मतलब ये नहीं कि सिर्फ ये प्रोटोकॉल मैंने मेंशन किया वही नहीं, जितने प्रोटोकॉल यूज़ होते हैं आज के टाइम पर, जिनके में फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, वो उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें I P V four, I P V six, ठीक है, टी सी पी, यू डी पी, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब टी सी पी को हम लोग और डिटेल में बहुत अच्छे से जानेंगे। टी सी पी हेडर क्या होता है, हेडर को हम लोग बहुत अच्छे और डिटेल में जानेंगे कि हेडर के अंदर क्या क्या चीज़ हम इन्फॉर्मेशन रखते हैं, क्यों रखते हैं, किस तरह से काम करता है, यूडीपी अच्छा है, टीसीपी अच्छा है, इस तरीके से, ठीक है। प्रोटोकॉल क्या होता है, H T P, H T P S में क्या डिफरेंस होता है, F T P, S M T P, D N S क्या होता है, डी एन एस क्यों यूज़ किया जाता है, डी एच सी पी क्या होता है, इसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इंटरनेट और वेब टेक्नोलॉजीज के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। इसमें बहुत सारी आपकी टेक्नोलॉजीज के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं की है, ठीक है। Cloud computing, virtualization, web, web client, web server, ठीक है, वेब सर्वर में भी हम और डिटेल में जाएंगे, ठीक है। फिर नेटवर्क डिज़ाइन और इंप्लीमेंटेशन किस तरह से होता है, नेटवर्क डिज़ाइन आर्किटेक्चर क्या होता है, इसका प्रिंसिपल क्या होता है, उसके पीछे की सोच क्या है, वो हम लोग बात करेंगे। Subnetting क्या होता है, ठीक है, और आईपी एड्रेस कैसे कैसे डिवाइड किए जाते हैं उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और हाँ, हम लोग बात करेंगे लैन की, वैन नेटवर्क की, ठीक है, और नेटवर्क सेटअप कैसे जाता है, कॉन्फ़िगर कैसे किया जाता है, ठीक है। और वी लैन क्या होता है, वर्चुअल इंटरनेट लैन राउटिंग क्या होती है, ठीक है, कैसे हम नेटवर्क को डबल बूस्टिंग कर सकते हैं किसी भी तरह का उसमें प्रॉब्लम आती है तो, ठीक है। NetworkSecurity, ये भी काफ़ी वास्ट नेट टॉपिक है, ठीक है, इसमें हम लोग बहुत डिटेल में जाएंगे। सिक्योरिटी क्या है, वल्नरेबिलिटी क्या है, मतलब कैसे हम इंक्रिप्शन अप्लाई करते हैं, कैसे हम फायरवॉल लगाते हैं, फायरवॉल क्या होती है, ठीक है, कितने लेयर की फायरवॉल्स होती हैं, ठीक है, उसके हम लोग बात करेंगे। वायरलेस, हम मोबाइल नेटवर्किंग हम लोग बात करेंगे, ठीक है। अब देखते होंगे फोर जी फाइव जी क्या फ़र्क है, one D two G three G में, ठीक है, क्या फ़र्क है फाइव जी में, ठीक है, और कितने तरह के वायरलेस स्टैंडर्ड्स होते हैं उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। इमर्जिंग ट्रेंड और टेक्नोलॉजी, मैंने ऐसे जैसे बोला कि जो प्रेजेंट टाइम पे आपकी टेक्नोलॉजी चल रही होती है उन पर हम लोग बात करेंगे, ठीक है।
और मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि ऐसा कोर्स आपको पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं मिलेगा कि जितना इतना डिटेल में जाके इसमें पढ़ाया गया हो, ठीक है। कुछ कोर्सेज हैं जो सिर्फ करिकुलम को आपका टारगेट करते हैं। अगर आपको करिकुलम के हिसाब से पढ़ना है तो आप हमारा जो सेकंड चैनल है CS Geeks 2.0, वहाँ पर जो मैंने गेट के लिए पढ़ा रखा है वो आपके करिकुलम के लिए सफिशिएंट है, वहाँ से भी उसको आप पढ़ सकते हैं। लेकिन आप प्लेसमेंट की अगर तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स आपके लिए बेस्ट होने वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पर इंटरनेट थिंग आईओटी फंडामेंटल्स, ठीक है, इंटरनेट में जो आपके फंडामेंटल होते हैं, बेसिक बेसिक्स आपके होते हैं, वो उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। इंटरनेट प्रोटोकॉल की हम लोग बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि नए नए जो प्रोटोकॉल चल रहे हैं, ठीक है, जो आपका आजकल डिमांड में है, ठीक है, आजकल आपके जो फ्रिक्वेंटली यूज़ किए जाते हैं उन पर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। सॉफ्टवेयर कौन कौन से यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, आपका नेटवर्क को मैनेज करने के लिए, ठीक है, उनके पीछे के प्रिंसिपल क्या होते हैं वो हम लोग बात करेंगे, और टूल्स जो हम लोग यूज़ करते हैं उनके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। फिर सिक्योरिटी के topics, मैंने आपको बताया सिक्योरिटी काफ़ी वास्ट टॉपिक होने वाला है, इस पर हम लोग इसकी क्रिप्टोग्राफी हो गया, फायरवॉल हो गया, ठीक है, और आपका I D P, I D S, I P, I P S, ठीक है, और इंटरनेट सिक्योरिटी फंडामेंटल्स, इनके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर कुछ मिसलेनियस टॉपिक भी मैं यहाँ पर रखूँगा, ठीक है। नेटवर्क मॉनिटरिंग कैसे की जाती है, मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, क्यू एन एस क्या होता है, क्वालिटी ऑफ सर्विस कैसे प्रोवाइड की जाती है, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें की जाती हैं, हम लोग उस पर बात करेंगे। नेटवर्क वर्चुअलाइजेशन, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, और क्लाउड नेटवर्किंग, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। नेटवर्क को कैसे टू बूस्ट करते हैं अगर किसी भी तरह का आपका प्रॉब्लम आ जाती है, इसमें लोड को बैलेंस कैसे करते हैं, ठीक है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ जाती हैं तो उसमें बैलेंसिंग कैसे होती है, कैसे आपका लोड बैलेंसिंग की हेल्प से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट सर्वर में अपने लोड को बैलेंस करते हैं, ठीक है। और वही इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और यहाँ पर मैं इस बात की गारंटी नहीं देता कि मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये जो कोर्स मैं बना रहा हूँ काफ़ी मेहनत से बना रहा हूँ, और हो सकता है कि ये जो कोर्स है इसकी वीडियो एक दिन के बाद आए या दो दिन के बाद आए, लेकिन अगर जो वीडियो आएंगी वो बहुत ही आपकी मीनिंगफुल होंगी, ठीक है, बहुत ही कुछ आपको लर्न करने को इसमें मिलेगा, ठीक है, और इन डेप्थ इसमें नॉलेज आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो कोशिश हम लोग ये करेंगे कि हम रेगुलर बेसिस पे वीडियो डालें, या किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ जाती है तो मैं आपको कम्युनिटी में बता दूंगा, ठीक है। उसके लिए आप हमारा क्या कर लीजिए, हमें जो different different social media accounts में रीच आउट कर लीजिए, ठीक है, और वहाँ पर हमें फॉलो कर लीजिए ताकि आपको पता चलता रहे कि वीडियो अपलोड हो चुकी है, ठीक है, और वहाँ पर आप उसको देख सकें। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा, यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks 2.0, जहाँ पर मैं B.TECH के वो सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ जो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो गेट हो, चाहे वो इसरो हो, चाहे वो आपका पी एस यूज़ हो। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी playlist को जरूर चेकआउट कीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.